तो देखिए आज का जो सेशन रहेगा वह आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट रहने वाला है और बहुत ज्यादा हेल्फुल भी रहने वाला है क्योंकि बच्छों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है एंटमोलाजी पैथोलोजी के अंदर इपने सारे पैस्ट समझादेना थोड़ा से सिंपल सिंपल कि क्या क्या चीज़ें पढ़नी है क्या सेयाद रखना है इसका इन क्याक हम प्रेजेन आए हैं यह ukhasis को डिजाइन किया है तो बहुत आपके लिए Windows कि यो130 टे जो आपको पढ़ना बहुत easy रहे तो वो सब चीजे इसके अंदर include करिये हैं कि insect pest के अगर हम बात करें तो उनकी family order, उनका name, main symptom क्या रहता है, क्या characteristic symptom है कि जिसके उपर आपसे जो multiple choice की questions होते हैं, fill in the blanks होते हैं, यह competitive way से भी important रहेगा यह चार्ट आपके लिए, तो इन सब च होगा कि हम उसको बार-बार revise करते हुए चलेंगे कि ऐसा नहीं है कि मामने इक बार बोल दिया, screen पे आगया, हमने read कर दिया कि ठीक है, इससे यह होता है, हम दुबारा-दुबारा जैसे एक crop complete होगी, हम उसके अंदर जो भी important important चीजे रहेंगी, हम उसको दुबारा revise भी करत करेंगे, वो है rice, क्योंकि rice or wheat, यह हमारी बहुत major crop रहती है, जिनके अंदर बहुत सारे disease होते हैं, बहुत सारे pest भी होते हैं, तो सबसे पहले अगर हम जिसी pest की यहां पर बात करेंगे, तो जो first number पर है, वो आपको दिख रहा है, यहां पर paddy का stem borer, paddy का stem borer जो होता है, अ और सिर्फ किस की उपर attack करता है, किस की उपर feed करता है, यह सिर्फ rice की उपर feed करता है, तो अगर हम आपसे बात करते हैं, कि बताईए भाई, rice का monofagus pest कौन सा है, तो वो कौन सा रहेगा हमारे पास, rice का stem borer यह जिसको हम बोलते है, paddy का stem borer, ठीक है, तो पहली चीज हमें scientific name, अब scientific name की अंदर या तो कोई trick बनाओ, और या फिर हम उसको जब दुबारा दुबारा पढ़ते हैं, जो major major pest होते हैं, तब हमें इसके अंदर यह चीज़ याद रहने लग जाती है, धीर धीर, फस्ट रह में थोड़ा difficult लगता है, लेकिन चार-पांच बार पढ़ पढ जाएगा, तो इसका scientific name जो होता है, वो होता है, स्किर्पोफागा इंसर्टूलस, हमेशा scientific name, बाटनिकल नेम को अरलग से अंदर लाइन करना होता है, और इसमें जो यह जीनस का नाम होता है, इसका first letter हमेशा capital रहता है, ठीक है, और species का नाम हमेशा small से start होता है, इस चीज़ इसका हमेशा ध्यान रखता है, ठीक है, तो पैडिका stem borer, जो कि इसका एक monophagus pest है, उसका scientific name क्या हुआ, उसका scientific name है, स्किर्पोफागा इंसर्टूलस, अब बात करते हैं, ओर्डर की, ठीक है, ओर्डर के अंदर हमें पहले भी बात की हुई है, पेपर के अंदर जो में डिस पीलर होते है, बोरर होते हैं, यह किसके अंदर आते हैं, हमारे पास, लेपीड़ोपी अंदर आते है, लेपेडोपेड रहेती है, उसका स्किर्पोफागा insert Gel皆 ए स्किर्पोफागा wizardகी है पायरे लीडी पैडी के स्टेंब और की फैमिली क्या हुई पायरे लीडी फैमिली अब पूछा जाता है कि भाई इसका करेक्टरिस्टिक सिम्टम अब पूछने कि अगर शॉर्ट आंसर हो तो उसमें भी हमें डारेक्टली पूछ सकते हैं कि बताओ कि डेड हाट जो होती ह है वो किसकी वज़े से कौज होती है सेकंड कोशन ये पूछ सकते हैं वो हमसे कि वाई टियर किसकी वज़े से होती है तीसरे चीज़ अगर जिसे अगर लॉंग आंसर में है तो उसके अंदर तो हमें सीधा देते कि बताइए पैडी स्टैंप और है आपके पास उसका आप आपको बहुत ज्यादा लिखने की जरुरत नहीं है अगर आपने इसका में सिम्टम लिख दिया तो वह उतना सफिशेंट होता है एक्जामिनर को वही चाहिए होता है कि आपको यह पता होना चाहिए कि भई खासियत इसकी क्या है सब क्या में डैमेज ये कोस करता है ठीक है चली तो डैमेजिंग सिम्टम की जब हम बात करते हैं तो इसकी अंदर पैडी स्टैम वोरर में दो सिम्टम होते हैं फस्ट हमारे पास होता है डैड हार्ट सेकेंड होता है वाइट इयर अब डैड हार्ट क्यों बोलते हैं अब आपको पता है कोई एक परसन है अगर हमारा सब्सक्राइब पलांट के लिए इसका क्या होता है है इसका हम अगर यह तो system हो यह तो इसको बोलते हैं हम ड़ेड़ हाड क्योंकि सबस्टेइड हो जाता पहला हमारे पास होता है फॉरा पूरा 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 पूर्ण जो है वह से पूरा ही क्या हुजाता है टावलोंगों डिखने यहां से इससे हम बोलते हैं वायट यहां करें अब स्पैसिफिक मेनेज्मेंट की बात करते हैं तो इसके अंदर आप क्या कोशन का प्लिप अफ कर दोगे कहां से अठादोगे उसके अलावा जो एक होता है ट्राइको ृइक होती है ठीक है नीम और एकटाइक और नीम की सीड करनल एक्सटरیک्ट जो नीम की हो ठीक है और एक होता है कैमिकली के अगर बात करते हैं तो वह दें क्यूनल फोस तो आप एक जनल चीज का मैनेजमेंट याद रख्या करिए और एक आप थोड़ा से कैमिकली वाला ध्यान रखना कि कॉमन कॉमन कहां पर आ रहे हैं क्योंकि फिर वह स्पेसिफिकली पूछ ले होता है सेकेंड इसका साइंटिफिक नेम जो होता है और को अपसे पूछे कि मतलब होता है कि वह एंड किस से हो रहे है ख़तम किस से उतने भी आप ऑडर पढ़ोगे अब जिसे नीचे देखिए अब यहां डिब्टे रहा तो ये टेरा जो लगता है यह हमेशा किसके आगे लगता है Patera P-T-E-R-E order के आगे हमेशा सफिक्स में यह लगता है फैमिली की बात करोगे तो यह D-A-E यह सभी फैमिली के लास्ट में लगेगा पायरलीडी कॉकसे डिलीडी सिकोमाइडी तो यह सारो जगां यह D-A-E लास्ट में लगता होता है तो फैमिली में यह लगता ह होता है order के अंदर P-T-E-R-E पटैर अलगता होता है यह चीज़ याद रहेगी चलिए अब स्टैंब और के डैमेजिंग सिम्टम के अंदर दो याद रखने है एक होता है डेड हाट दूसरा होता है इसके अंदर वाइट यह जभी याद आएगा हमें हम क्या करेंगे वह स् पुश्प करम है वह क्या हो गया राए हो गया स्पैसिफिक मैनेजमेंट की बात करेंगे इसके टिप पोशन पर आ जाते हैं अगर एग्स वागए उसको क्लिप ऑफ कर दी जाता है और एक का पैरसिटोड हम यूज करते हैं इसके अंदर ट्राइको ग्रामा जैपोनिक हम इ पास आता है डाट इस गॉल मिट राइस का जो गॉल मिट जो होता है उसका नाम क्या होता है हमारे पास और सी ओलिया और आइजी ठीक है अब इसके अंदर यह जो मिट जो होते हैं इसका नहीं हमेशा कॉमन ध्यान रखना कि जहां पर भी बॉरर दिखे यानि इसका नाम क्या होता है गॉल मिट और सी ओलिया और आइजी ठीक है इसकी फैमिली क्या होती है कैसीडोमाइडी कैसीडोमाइडी इसकी फैमिली होती है और सी ओलिया और आइजी गॉल मिट का इसकी क्या होता है साइंटिफिक नहीं होता है अब पूछा जाता है इसका डैमेजिंग सिंटम जो इसका बहुत फेमस होता है या सिर्फ इसके लिए स्पैसिफिक होता है तो ना प्याज होते हैं ठीक है इस तरीके से ठीक है जो अनियन की जो लीव जोती है उसकी तरह दिखने लग जाती है तो इसलिए इसको पोलते हैं अनियन लीव यह सिल्वर शूट जिस तरीके से हमें ऊपर दो नाम याद रखे कि डेड हार्ट और वाइट यहां पर भी आएगा यहां पर भी अनियन लीव यह सिल्वर शूट आएगा तो इसके अंदर इस तरीके से ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बन जाती है जो एकदम प्याज की पतियों की तरह दिखती है आपको अनियन की लीव की तरह दिखती है यानि यह सिम्टम किस ने किया है गॉल मिज ने किय है मचकप यह इसकी तरह हमारी प्लाइज की तरह दिख रहा है तो इसली जो फ्लाइज वाला जो मीजर आती है जो फ्लाइज आती है ऑप इसके अंदर आप कैसी कर सकते हो जिस तरीके से आपने ऊपर क्या किया कर यहां पर है के इसके अंदर भी हम क्या करते हैं पर सकिया क्विकरम यह इसकी रिजिस्टेंट वराइटी होती है जिसकी उपर गॉल मिट्स का अटैक नहीं होता है अब एक इंपोर्टेंट पॉइंट जो डारेक्ली आपसे पूछ लिया जाता है कि बताई है कि गॉल किसका मॉडिफिकेशन होता है तो जो गॉल होता है वो बेसिकली अलग-अल किशिट का मॉडिफिकेशन होता है तो अगर आपसे पूछे कि गॉल किसका मॉडिफिकेशन है इसकी अंदर क्या हो जाएगा चाहिए इस तरीके से हमें लिंक करके याद रखना है तो गॉल मिर्च के अंदर हमने क्या पढ़ा पहले तो गॉल मिज याद करते हैं यहां पे उसके बाद हमने याद किया इसका साइंटेफिक नेम क्या होता है और और करके इसका नाम है तो और सियोला और आईजी अब हमें कैसे डो से तो चीज़े याद रखने है इसकी वी कैसी डोम आईडी है और गॉल फॉरमेशन के लिए जो चैमिकल रिस्पॉंसिबल रहता है कारण होता है वह क्या होता है कैसे डोचन होता है थो इसके अंदर गॉल का तो अगर हमसे पूछें कि गॉल किसका रहता है शीथ का मौनिफिकेशन होता है तो हमें एक दम ऐसे पूरी थ्योर्य को इसे कहानी सी बना के हम इसकी पूरी चीज़ें याद रखती है कि हमने उस गालमेच की कहानी के अंदर हमने क्या-क्या चीज़े पढ़ी क्या क्या चीज़े इसके पार्ट इंपॉर्टेंट है हो गया हमारे लार्वा पैरसिटोइड हम इसमें क्या यूज करते हैं प्लैनिंग गैस्टर और आईजी या फिर हम इसके लिए कुछ रेजिस्टेंट वरा टीक है कि मिलेंगे ख्रमकर धूंपर का नाम है यह दो नाम इसके फिक्स फिक्स होते हैं तो आपको यह दो नाम याद रखने हैं आई जहाँ पर का नाम आज जाए तो यहां लगा थो जो होता है वह ग्रीन ओपर का नाम क्या होता है दोटा सा तोड़ा सा आपको पूरा मिला वहाँपे कहां पर मिला नीले रंग के परवत पे ब्रहन प्लांट मिला अपको यह याद रखना easy है हमारे लिए तो यह आगए हमारे पास brown plant hopper का नाम होता है नीला परवता ल्यूगिन्स यह हो गया चलिए अब दोनों जो hoppers होते हैं दोनों का order जो रहेगा वो बिल्कुल सेम रहेगा अब hoppers की category किसके अंदर आती है hoppers आते हैं हमिपठेरा में H4 hopper, H4 हमिपठेरा तो hoppers की category रहती है किसके अंदर हमिपठेरा में तो दोनों के order हमारे पास सेम हो गए है अब रहता है green green वाला तो क्या कहता है कि मुझे तो सिक्के चाहिए तो green leaf hopper की family क्या हो जाएगी ब्राउन प्लांट ओपर की family क्या होती है डेलफा सीडी क्या होती है इसकी डेलफा सीडी तो इसके अंदर green leaf hopper जो होता है उसका नाम क्या पढ़ा हमने नेफोर्टेटिक्स विरेसिंस ठीक है और ब्राउन का पढ़ा किसके अंदर brown plant कहा मिल रहा है आपको नीला परवता ल्यूगिंस तो कोई जर्दी को कोई जरूरी नहीं है कि यह चीज मैंने पहले भी आपको बूली थी कि जब ऐस तरीके की चीज़ें आपको याद रखनी होती है किसी को डारेक्टली याद हो जाता है किसी को क्या होता है पढ़ाकर याद रहता है कि जसे अगर मैं आपको यह चीज बता दूँगी किसी को कोई भी उपने फ्रेंड को लीजिए उसको बताए कि यह पैस्ट की बारे में मैंने यह चीज पढ़ी बहुत बैस तरीका होता है कि अब जितना डिसकस करके पढ़ते हैं वो उतना जादा अच्छे से आपको याद रहता है अब अगर मैं आपको यह बात एक दो चीज एक दो टाइम बता दूँगी अच्छे से वो चीज जादा अच्छे से याद हो रही है तो हमेशा कोई भी इस तरीके की चीज याद रखने हो तो अपना वो टेक्निक लगाइए TRIKS बनती है, TRIKS बनाएए कैसे मझ जी, कितनी भी, कितनी भी हम कहते है न, की बिल्कुल सिली mango कोई TRIK है आपके कि कोई किसी को बताओगे तो कहई गई यारी क्या TRIK बनाएए न, तो ने चाहिए तो कोई matter नहीं करता है, मत बताना किसी को आपको याद हो रही है तो आप बनाएगे ट्रिक चीक है तो चलिए ब्राउन प्लांट होपर का नाम क्या होता है नीला परवता लिविंद इसकी फैमिली होती है डेलफा सीडी और हैमी पटेरा तो हमने दोनों होपर के लिए पढ़ लिए चलिए अब ग्रीन लीफ होपर करत लिए यानि कि येल्ओं अफ लीफ प्रम टिप टू डौन वर्ड्स यानि की जो लीफ होने शुरू हो जाएंगे लेकिन स्टाट कहां से होगी टिप पोश्चन से स्टाट होती होती निच्छे इसकी सारी की सारी लीफ क्या होजाती यालो हो जाती तो यह मालों कि ग्रीन ल करता है इसके अंदर मैंने फर्त आपको बताई था वह बिल्कुल डिखते आ दिखने में बिल्कुल डिल्ट की तरह होते चीज़ Jackie तो सोते हैं जो इस्के विंग सीена तेरा आपकुछ तो खास रहेगी ना बाद में जएके उसको अडल्ट बना ना तो निम जो थे उनके पांख नियुँनके रिप्रोड़क्टिव ऑर्गंस जो होते हैं वह भी पूरे डवलप नहीं होते वह भी एडल्प में जाने के बाद डवलप होतें तो निम्फ और एडल्ट जो होते हैं दोनों ही डामेज कॉस करते हैं तो दोनों क्या करते हैं देख कॉंगरीडेट एड़ बेस अफ तर प्लांट अब वाटर लेवल तो राइस आपको पता है राइस क्या होता है सबमर्ज़ पान वाटर में रहता है उसको थोड़ा सही सैमी सबमर्ज़ वाटर में रहता है थोड़ा पानी के अंदर रहता है तो यह क्या होते हैं कि यहां पर जो इसका एक्दम प्लांट का बेस होता है ना वाटर की सर्फेस पर यहां पर इसके निम्फ और एडल्ट वहां पर इकठे हो जाते हैं तो अब इन क्या करते हैं तो वाट जिसे आपको बी जल जाता है पार वह लास्ति निक्या हो जाते हैं आपर बॉंट अपीरेंस आ जाती है तो सेम सी है स्टेप गेंगे इसके इनदर क्या चीज़ होती है कि वह प्लांट ड्राइब हो जाता है एकदम सूप जाता है स्कॉछ तुछ दर्दरी सी तैसे कि हमें इसके ऊपर चिई यह वाटर की सर्फेस के ऊपर तो वहाँ पर यह क्या करता है जो affected plant होता है वो dry होने लग जाता है पहले यह यलो ओरेंज कलर का होता है दिरी-दिरी वो brown scrossed appearance देने लग जाता है ठीक है जिसने की ऐसा लगता है burnt appearance आजाते जलने वाली appearance लगती है वहाँ पे इसलिए हम इसको होपर burn बोलते हैं तो इसको करने का तरीका जो होता है यह थोड़ी से पूर्ट टिपिकल नाम है तो अगर हमें नहीं याद रहते तो हमें नहीं करना इसका सबसे जो simple और सबसे best जो इसका control होता है वो होता है इसका यह रहा अल्टरनेट वेटिंग और ड्राइंग अल्टरनेट वेटिंग और यानि कि एक बार आप वहाँ पर पानी रखेंगे फिर एकदम से ड्राइ कर देंगे इससे क्या होगा क्योंकि उनकी एक specific condition है पानी में रहने की कि वो इस जगा पर इतने पानी के level की उपर वो रह सकते हैं तो अगर वहाँ पर उतनी optimum पानी की condition आपने उसको नहीं दी तो वो survive नहीं कर पाएगा आपने एकदम से पानी दिया आपने उसको dry कर दिया तो उनको वो पानी की surface properly नहीं मिल रही है जहां पर वो survive करके plant को खराब करेंगी या damage करेंगी हाना तो इसका सबसे basic सा control होता है कि आपको पहले alternate wetting और drying करनी है पहले वेट करोगे पानी वहां पर रखोगे फिर इकदम से सारा पानी dry कर दोगे वहां से फिर दुबारा wetting करोगे तो इसकी वज़े से क्या होगा कि उ बहुत ज़दे important है एक grassy stent disease होती है एक ragd stent होती है एक wilted stent होती है तो यह तीन जो stent वाले disease होती है उसका vector कौन होता है ब्राउन प्लांट होपर होता है तो grassy stent ragd stent wilted stent तीनों तरीके की disease को transmit करवाने वाला एक कोज़े से दूसरे पौदे में transfer करवाने वाला कौन वेक अंदर हमने और क्या देखा जो राइस टूंगरू वाइरस होता है बहुत इंपॉर्टेंट वाइरस है इसका राइस टूंगरू वाइरस है यह जो राइस के अंदर जो यह लोइंग होती है उसके लिए responsible होता है ग्रीन लीफ ओपर को एक सात्री वाइस करो ओपर है तो पर्था पर वताई लीघंत चलिए अब इसके बाद इसकी इसाफी बात करते है तो ग्रीन वाले जो लीफ ओपर है उसको गहते मुझे तो सिक्का दो और उसके बाद फिर मैं ऐने आक करूँगा मुझे सिक्के चाहिए तो इसकी फैमिली की तो उसकी कहां से होजाती है उसक से स्टार्ट होकर फिर बेस वाले पोशन तक सारे कि सारा जो नीव पार्ट होता है वो यह लो जाता है ठीक है इसके लिए प्रिजिस्टेंट वेराइटे लगा हो गई हां पर आयार सेवं एसके इंदर आती है सिक्स्टी आ जाती है यह सी ओफॉटी सिक्स एक याद रख लेन और है तो अगुटरो का वाइरस का इसके बात करते हैं तो इसके निम्फ अब ब्रानिक वह प्लावन होपर रहेंगे रहने के बाद पर जैसे उनकी population बढ़ती है वहां फीड करते हैं डैमिज करते हैं तो वहां पर क्या हो जाती है ड्राइनस आने लग जाती है यलो इश औरेंज कलर का होता है धीरे धीरे वह ब्राउन कलर की स्क्रोजड अपियरेंस आती है ठीक है जिसकी ऐसा लगता है कि वहां पर वह पोश चाहिए कि वह पाने के सफिस की उपर सर्वाइव करेगा अपने एकदम से वेट करके दिया तो वह सर्वाइव वहां पर नहीं कर पाएंगे और यह ब्राउन युक्त ऑपर कौन से किस-किस डिजीज के वेक्टर होते हैं तो यह थे हैना ग्रासी स्टंट के रि sect के और B iLT iNet 2017 वाली जो डिजीज होती है किसे ठाउंस मिट lugथ होती है यह वोथी तोamtनि अटो बरके 24 हमने चलिए है चलते हम में किसे तोटल देखते हैं कितने हैं कि 11 पढ़ने चार हमने पढ़ लिए चलिए अगला देखते हैं हम इसके अंदर अब एक और देखो एक और होपर आगया हमारे पास वाइट बैग्ड प्लांट होपर चीके यह लगबग वैसा सही है उसकी तरह होपन बन की तरह इसका नाम क्या हो सबसेम है दोनों का सिब नाम में फरेक है स्म्टम इसका यह रहे हैं इसमें ग्रीन लान्ट वाला और ब्लैक वाले इनों ब्राउन कलर का हो गया पूरा जल चुका है यह टिप से लेकर लास्ट देस तक ठीक है तो यह चीज इसके अंदर आ जाती है डेलफिस एडी और हमें पुटेरा दोनों में सेम था ब्राउन प्लांट होपर में भी यह है और वाइट बैट वाले प्लांट होपर में भी यह है सिर्फ इसके नाम में फर्क है सोगा टेला फरसी फैरा ओके यह चीज हो गई इसके बाद आता है एक लीफ फोल्डर आता है पहले हमने पढ़ा बोरर किसमें लेपिटो पटेरा में अब हम पढ़ेंगे कि फॉल्डर किसके अंदर आ रहे फोल्ड कौन कर रहा है वो भी क्यो पढ़ी थी पैड़ी के स्टेम्बोरर की फैमिली पढ़ी थी अब याद कर लो कॉमन चीज़े इंपाइर雷 के अंदर बढ़ रहे है एक हमने पढ़ार बढ़ा हो ऑडा की nhiều पॉल्डर के लिफकी ब्रण के अंदर गोुडर 4 क화를 को किया रहेंगी हमारे पास नाम क्या होता ह इसका नाम होता है Canolf Croses Medinels, चेक है, Nefros Croses और Medinels इसका नाम हो गया, बगि इतने टिपिकल नाम आपके एक्जाम में नहीं पूछते हैं, आप से पूछेंगे तो बहुत स्पेसिफिक पूछेंगे, गंदी पूछते हैं, या फिर आपका जो यह स्टैंबोरर हो गया, हुपर हो गए, तो बहुत जनल चीज़ें वैसे पूछी जाती है, बढ़ ठीक है, हम अभी इनिशल फेस बें त्यारी कर रहे हैं, तो एक्जाम के टाम के जो मीजर मीजर है, वो अच्छे से रिवाइज रखना, इनको थोड़ा-थोड़ा ध्यान में रखना कि objective में कहीं मिलता इस से related पढ़ा था यह, ठीक है, important आपके जो starting वाले हमने पढ़े, यह चार जो थे, यह बहुत important है, इनकी symptom बहुत specific है, इसलिए, ठीक है, चलिए, leaf folder का नाम होता है, nephlocrosses, medinels, इसके अंदर stem borer की तरह ही, same family होती है, same order होता है, इसके अंदर तो दो चीज़े, same रहे गई है हमारे पास, अब इसके नाम में leaf folder है, यानि क्या करेगा, leaf को fold करेगा, diagram में में दिख रहा है, इसने क्या कर दिया leaf को, fold कर दिया, leaf fold longitudinally, यानि longitudinally नहीं lengthwise, ऐसे lengthwise ही fold हो जाएगी leaf, ठीक है, तो इसके अंदर larva उसका अंदर रह जाता है, और उपर से leaf को fold कर देता है, ठीक से, तो इस तरीके से क्या करता है, scrap कर देता है, पूरे green tissue को, ठीक है, scratch करकर करकर के सारा green content, जो इतना भी green tissue है, वो ले लेता है, इस वज़े से वो last में जाके क्या हो जाते है, वो white हो जाते है, तो leaf folder का नाम, नाम से पता लग रहा है, leaf को fold करेगा, करता क्या है, longitude में leaf को fold करता है, लार्वा अंदर रह जाता है, अब अंदर जाके ताकि बहार से पता ना लग जाएगी, हमारी strategy ना बहार आ जाए, तो हम क्या करते है, इसके अंदर इसके लार्वा अंदर जाएंगे, उसको scratch करते हैं, scrap करते हैं, पूरे green tissue पे feed कर देते हैं, जिसकी वज़े से वो leaves जो हो जाते हैं, वो white हो जाते हैं, ठीक है, यह हो गया, अब इसके अंदर आता है, हमारे पास control भी तो करना है, control करने के लिए हम trichogramma की species लगाएंगे, उसमें भी हम लगा रहे थे trichogramma की, इसमें भी हम trichogramma को release कर देंगे, इसके लावा हम neem seed canal extractics में लगा देंगे हम, उसके अंदर chemical control क्या देखा था याद कीजे, फिर मैं दिखाऊंगे वापस उसको, याद करो, याद करो, याद आए है, तो paddy star乾 c Him-Border के लिए chemical control क्या यूज किया था, हमने क्यूरय přोस का यूज किया था, किसका यूज किया था हमने, क्यूण फोस का हमने and use किया था, और किसका यूज करेंगे हम प्लोरो पाइरी फोस का निखेगा पिश्य के लिए कि एक लिए km के लिए के लिए rumah में हैं यक्स जो हमारे पास आते हैं उनथा आता रैस का कैस तो साथ सोआ होता है इस तरीके से का केस वह होता है इसका नाम क्या होता है निम्फियूला डी पंक्ट्वेली फिर से सेम याद इसके अंदर करना एक और उसके अंदर मैंबर आपका जूट चुका है पैडी स्टेम वॉरर पढ़ा हमने उसके बाद आपने पीछे लिफ फोल्डर पढ़ा पोल्डर के बाद तीसरा आता है केस वह तीनों की फैमिली तीनों का ओर्डर जो है वह बिल्कुल सेम है इसको एक जगा लिखके रख लो इसे तरीके से मियाद करते हैं जा ट्राइग करना है इतना कम से कम मैटर हम कर सके तो यहीं हम बात कर रहे हैं तीन चीज़ें है तीन उसके बाद इसके अंदर वो क्या करेगा एक कटिंग लीफ को कर देता है इस तरीके से और वहाँ पर हैं कर देते इस तरीके से लीफ टिप्स हो जाती है लास्ट में तो इसके लिए बहुत स्पेसिफिक सोल्यूशन होता है जो कि करते हैं पासिंग और पॉर्प पॉशन पे है तो उसके उपर रोप को इस तरीके से पास करेंगे तो उपर से जो भी उसके एक वगरा होंगे लेकी होंगे वहां से गिर जाएंगे नीचे फिर उन्हें से कलेक्ट वगरा करकी और डिस्ट्रॉइ कर दिया जाता है ठीक है तो यह इस मैनेजमेंट में किसी किसी का बहुत स्पेसिफिक रहता है ना कि अगर आपसे मैनेजमेंट पूछ लें कि जिसे हमने पीछले किसका पढ़ा अभी अल्टरनेट वेटिंग और ड्राइंग पड़ इस जो होते हैं यह वहां गिर जाएंगे फिर इसको कलेक्ट करके आप इसको डिस्ट्रॉइ कर देना ठीक है यह हो गया तो इसके अंदर हमें अगर यह सिम्टम आपसे डारेक्ली पूछू कि बताइए कि अगर हम यह क्रॉप के उपर से रॉप को पास कर रहे हैं तो आप बोलेंगे कि हम राइस के केस वह हमके इलाज के लिए यह चीज़ कर रहे है ठीक है इसकी फैमिली और दोनों पेडिकिस्ट है पोलर की तरह सेम है ओके चलिए अब इसके अंदर इसका मेन काम क्या होता है लीफ केस को हांग करना विए आप ऊते निपास और अपने केस बना लेक्क Detなく अब एक आता है राइस हिस्पा, हिस्पा मैंने बोला हिस्पा आ गया है कि हिस्पा जो होते हैं, इनका एडल जो होता है, वो बीटल की तरह होता है, तो ये बीटल की तरह होते हैं, जो हिस्पा होते हैं, ये किसके अंदर आते हैं, कॉलियोपटेरा के अंदर आते हैं, जिस त क्या बूलते हैं मुषकि कौलीचिर नाम बहुत अच्छा साही कुश्छ ना मतलब इसके लिंकते हैं हिस्प डिस्प ची तो राईस के ऊंनां क्या हुआ डिकला डिस्प आर्मी जैरा Ladies Hispa Declar Dispa तो hispa औरarios Hispa इसका नाम एक्दम लिंक ढ़ो गया अब इसके अंदर क्या होती है Colupatera Hispa बेटल्स आ जाते हैं तो किसमें आता है Colupatera की अंदर आता है Colupatera से याद रखना है कि Colupatera की damaging करने वाली stage जो होती है या फिर हम बोले है कि Colupatera का जो लार्वा होता है उसे क्या बोला जाता है new ले क्राइश्व मैलेडी स्की फैमिली कॾलिपटेराइस का order होता है अब इसके अंदर यесто ग्रइस इसपा काम क्या होता हो है इह माइनिंग करते हैं लीफ बनाते अंदर जैंगे तो यह ग्रब जो होता है लीव एक हमिके कर देते हैं इसकी जो एडल्ट होते हैं वह क्या करते हैं कि उस राइस के इस तरीके से जाएंगे जिस तरीके से इसे करेंगे सब्सक्ति पिराइब स backstory काम होता है इसके तिरय बनाता बनाता चलता है ठीक है और जैसे आपको यह वाइट क्लर के स्ट्रीक से दिखने लग जाएंगे यानि किसका अटायक हुआ है राइस हिस्पा का अटायक हुआ है जिसका नाम क्या होता है डिकलाडस्पा आर्मी जैरा ठीक है कॉलेपटेरा और ऑडर होएगा कॉलेपटेरा और इसकी फैमली क होने के चांसे जादा हो जाते हैं इसलिए फर्टिलाइजर हमेशा जितना रिक्वार्ड होता है उतना ही देना चाहिए चलिए अब आता है हमारे पास अब यह एक बहुत अलग सा इसका एक खास पेस्ट है जो होता है राइस का गंधी बग नाम में ऐसे तक गंधी गंध किसक जो पूछा जाता है बहुत बहुत के लिसके नामों गुदा इसका नाम होता है यह क्या नाम होता इसका लैप्टो कैरिश ऐक्यूटा सथे तो इसका नाम होता है लेप्टोरिसा, अब इसके अंदर ये जो बग्स होते हैं, बग्स से पहले हमने एक और क्या चीज पढ़ी थी याद करू. हैमिपटेदा में आने वाली, क्या पढ़े थे हमने, होपर्स पढ़े थे, हाना तो होपर्स हो गई, जो बग्स हो गई, ये किसके अंदर आते हैं, हमारे पास, यह आते हैं, हैमिपटेरा के अंदर. अब इसकी family होते है, Corridi. क्या family हो इसकी? Corridi family है. Leptocorrhisa सा याद रहे गाफ, गंदी बग जो है, वो बहुत smell कर रहा है, grain के side में लिपता हुआ, लिपता हुआ, यानि इसका नाम क्या है? Leptocorysa acuta, ठीक है? अब इसके अंदर main important जो याद रखने वाली चीज है, वो है ये, कि गंदी बग जो होता है, वो कौन सी stage की उपर attack करता है? तो वो attack करता है, milky stage की उपर, milky stage की उपर उसकी जो growth की, plant each rise की जो growth की, जो milky stage होती है, उसकी उपर ये attack करता है, उसको attack करने के बज़ के अंदर हर एक ग्रेन बहुत चैफी हो जाते है, अंदर से feed कर जाते हैं, तो उसके उपर black black sport दिखते हैं, क्योंकि वहां से पंचर करके अंदर चला जाता है, और बहुत बग सा एक order आता है, order का मतलब smell होती है, वहांती कब है, milky stage पे, यान नाम से पता लग रहा है, गंधी है, यानि कुछ गंध आ रही है, यानि कुछ smell आएगी, तो बहुत specific चीज़े पता लग जाती है, ग्रेन से बहुत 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 जादा है, तो वह गंधी बग की वज़े से आया है, प्लस इसका main important चीज़ की attack कब कर कब आपको इसका main symptom दिखता है, milky stage की उपर दिखता है, ठीक है, क्योंकि grains के अंदर का जितना भी sap, जितना भी nutritive liquid होता है, वो सब को ये feed कर देता है, तो बिलकुल चैफी, बिलकुल dried हो जाते हैं, और वहां से बहुत bad smell आती है, milky stage याद रखना गंधी बग में, इसके ल को जोल करने के लिए, ठीक है, बाकी bugs वगारा है, तो अगर ये adult है, तो अप net वगारा की through आप इनको पगड़ सकते हो, okay, milky stage याद रखना है, गंधी बग के लिए, कि milky stage के उपर ये attack करता है, और वहां पर बहुत foul smell आती है, बहुत bad smell आती है, और इसका नाम क्या होता है Leptochorica acuta, ठीक है, अब bugs है, तो Hemipatera के अंदर आएंगी, इसकी family होती है, Corridi, ठीक है, यह चीज हो गई, चलिए, उसके बाद एक next चीज हमारे पास आती है, वो आती है rice का grass होपर, तो grass होपर तो देखो बहुत एक general सी होती है, इस grass होपर तो generally green plants पे रहता ही, रहता है, इ Chiroglyphos, Benion इसके grass ओपर का नाम होता है, RKDD इसकी family होती है, orthopatera इसका order होता है, ठीक है, orthopatera इसकी family होगई, nibbling of rice, इसका एक general symptom होता है, ठीक है, इसकी control के लिए कारबरा यूज करते है, एक ठीक है, ग्रास ओपर एक general है, तो अलग से इतना नहीं पूछते, तो अभी होती है, thrips, thrips का attack बहुत जादा रहता है, thrips का नाम और इसकी जो family और order है, वो बहुत सिंपल है, याद रखने है, TTT, T4 thrips, T4 thripedi, T4 thaizenopatera, fix होता है एक तम इसके अंदर ना, ठीक है, तो इसके क्या हो गया, T4 thrips, T4 thripedi, T4 thaizenopatera, ठीक है, इसका नाम हो गया, ठीक है, इसके अलावा, इसके नाम के अंदर भी आता है, stickano thrips by for me, तो इसके सारे नाम के अंदर, इसकी families की order, तो बहुत सिंपल से है ये, ठीक है, तो thrips का नाम क्या हुआ, stickano thrips by for me, ये इसका नाम हो गया, इसकी thripedi, इसकी family हो जाए गया, इसका order हो जाएगा, TTT से, याद हो गया इसके अंदर, ठीक है, और इसका terminal यानी की जो एकदम किनारा होता है, वहाँ से roll होने लग जाते इस तरीके से, जिसका marginal portion होता है, वो roll होने लग जाता है, इसके अंदर, ठीक है, और वहाँ पर yellow या silver कलर की streaks आपको leaves के उपर दिखने लग जाते हैं, इसकी control के लिए हम क्य करते हैं, नर्सरी का एक बहुत important pest है, यानि नर्सरी स्टेज के अंदर यह बहुत जदा अटैक करता है, तो ठीक के लिए क्या खास बात याद है, कि एक तो ठीक होती है, वो सबसे अटैक कौन से important stage पर करेंगी, वो करेंगी, नर्सरी स्टेज के उपर अटैक, दूसरी इसका order हो गया, ठीक है, इसका main क्या करेंगा आप यल्लो या सिल्वर कलर की leaves के उपर आपको streaks दिखने लग जाएंगे, इस तरीके के streaks दिखने लग जाएंगे, और चो किनारे वाला portion होता है, वो इस तरीके से roll हो जाएगा, control के लिए क्या करोगे, पीछे भी आपने क्य किया था, इसके अंदर गंधी बग के लिए भी हमने मैला थिया नहीं डला था, अब अगर हमने इराइस के 11 पेस्ट याद रखे तो पहले से इजी हुए ना, इसको एक दुबार और आप देखेंगे, यहां पर दुबारा से revise करेंगे, तो और अच्छे से revise हो जाएंगे, तो अभी हमने इसके अंदर stem borer पढ़ा, जिसका monofagus pest था, जिसके symptom थे, dead heart और white ear mean थे, ठीक है, इसका नाम था skipofaga insert to less, अभी पाइरे लेडी फैमिली और lapidopatera order हमने तीन में पढ़ा, किस-किस में पढ़ा, paddy का stem borer पढ़ा हमने, उसके बाद हमने पढ़ा किसके अंदर leave क फोल्डर पढ़ा, पिर हमने पढ़ा rice का केस वो, तीनों के अंदर पाइरे लेडी फैमिली थी, लेपिडो पटेरा order था, ठीक है, अब खास-खास क्या होगा है, इसके पैडी का stem borer खास है, दो बहुत main symptom है पढ़ रहे हो इसके अंदर, और उपर से यह monofagus pest रहागया इसक क्यूनल फोस आप इसको यूज कर रहे हो, chemically control कराने के लिए, गॉल मिज है, तो गॉल मिज के अंदर भी इसका नाम बगर हमने पढ़ा, इसके अंदर भी बहुत simple, इसका characteristic symptom है, onion की leaf या silver shoot आ जाती है इसके अंदर, फिर एक important चीज हमने पढ़ी कि गॉल किसका modification होता है, तो इसकी फैमिली हो जाती है, उसके बाद हमने दो तरीके के hoppers पढ़े, hopper burn symptom होता है और यह जो green वाला होता है, यह क्या करता है, हाँ पर इसको tip portion से लेकर down तक उसके अंदर yellowing कर देता है, पढ़ा हमने, ठीक है, हमने vector बढ़े की भी तुम्रो वाइरस का vector तो होता है, green वाला ठीक है, और जो यह stunt stunt वाले तीन हमने disease पढ़ी है, grassy stunt, ragged stunt और wilted stunt वाली, यह किसकी वज़े से इसका vector कौन होता है, हमारे पास इसका होता है, brown plant होपर होता है, उसके बाद क्या पढ़ा आगे हमने, फिर हमने यह white-backed वाला पढ़ा, इसके अंदर तो almost symptom सारा black plant होपर वाला है, इसलिए इसके अंदर भी hopper burning होगया हमारे पास, ओके और यह leaf folder के अंदर के अंदर के है, इसका नाम होगया हमारे पास, nephlocrossis, medinels, अब इसके अंदर जैसी बात है, नाम में leaf folder है, तो leaf को यह fold करेगा, लारवा इसका अंदर आ जाएगा, अब अंदर है के damage क्यासे है, जिसकी वज़े से वहाँ पे हमें इस तरीके से white color क्या portion हो जाता है, leaf के उपर, वो dry हो जाता है, इसकी control के लिए हम trichogramma use करते हैं, दोनों पायरे लेडी वालों के लिए, stemborer में भी किया था, इसमें भी किया है, इसके अंदर हम trichogramma का use करेंगे, ठीक है, उसके लावा वो tip potion hang हो जाता है, hang होने के बाद hanging हो जाती है उसके और यहाँ पर वो अपने क्या बना लेते हैं, case बना लेते हैं, तो इसको control करने के लिए बहुत अच्छा सा method होता है, कि एक लंबी सी रसी ली जाती है, उसको crop से इस तरीके से pass करवाई जाती है, जिसकी वैसे tip potion पे जो एक चीज हमने पढ़ी कि इसके larva जो होता है, उसे क्या बोला जाता है, grub बोला जाता है उसे, इसके grub करते क्या है, ये leaf blade के अंदर mining करेंगे, फिर इसके adult जो होते हैं, वो chlorophyll के उपर feed करते हैं, राइस केस को ऐसे scrap करेंगे, वहाँ पर white parallel streaks मिलती है, अगर हम इस तरीके कि ये तरीके की white parallel streaks मिली, यानि किसका attack है, राइस हिस्पा का attack है, हिस्पा इसका नाम एकदम clear रहता है, डिकला डिस्पा आर्मी जैरा, इसकी control के लिए हम क्या करते है, क्यूनल फोर्स, क्यूनल फोर्स है हमने किसकी control के लिए किया था, महाँ पर स्टार्टिंग में, करता है, लिपता हुआ होते है, तो बग किसके अंदर आते हैं, हमारे पास, हमी पटेरा के अंदर आते है, क्या याद रखने है, हमें कि कौन सी stage q पर attack करते हैं, ये, मिल की stage q पर ये attack करेंगे, ठीक है, और इसके लिए हम क्या डाल देंगे, मैलाथियन का यूज करेंगे, बाद में thrips के लिए भी हम मैलाथियन का यूज करेंगे, ठीक है, ग्रास ओपर का सिर्फ नाम है, हाइरोग्लाइफस, बैनियन इसका नाम हो गया, आर्केडेडी इसकी फैमिली होगी, और तो पटेरा इसका ओर्डर हो गया, ठीक है, ठीक है, यलो या सिल्वर कलर की streaks मिलत है, margin portion जो होता है, वो रोल हो जाता है, ठीक है, मैलाथियन करेंगे, और nursery के अंदर ये बहुत important pest रहता है, क्योंकि नर्सरी स्टेज में attack जाधा करता है, ठीक है, तो यह हमने rise के 11 pest पढ़े, तो I think यह बहुत पहले से हमें entomology easy लगने लगे होगी, थोड़े याद रहने ल